सो हे गाईस कैसे आप लोग मिन्त करता हूं अच्छे होंगे दोस्तों आज के वीडियो के टॉपिक में यहाँ पर हम जानने वाल है एक्सपो एम्प्लिफायर के बारे में जो की इसका मोडल है एक्सपी वन थाउजेड जो की यहाँ पर दो टॉप कितने हजार वाट तक हम चला सकते हैं और दो बेस या फिर एक बेस जो भी है इस टाप के मतलब मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहां पर base और top कितने वाट तक हम इसमें चला सकते हैं और साथ ही साथ यहां पर मैं आपको बताने वाला हूँ expo xp 1000 का price जो कि यहां पर model आप देख सकते हैं expo xp 10,000 यहां पर model आपको मिर जाता है लेकिन यह amplifier आपको जो है आपका एक 1000 वाट का amplifier है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करिएगा सेर करिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल में नया है तो नहीं चाहिए सब्सक्राइब करिएगा बेल एकन को all में सेट करिए सब्सक्राइब करता हूँ और चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं फटाबट से दोस्तों बात करते हैं इंप्लीफायर के उपर से तो यहां पर फ्रट लुक में आप देख सकते हैं एक्सपो का यहां पर ब्रैंडिक आपको मिल जाता है एक्सपी 10,000 मतलब कि यहां पर जो कि понятно है जो की 1000 वाट का इंप्लीफायर है यहां पर देख सकते हैं जो कि यहां पर एक माइक का आपको सामने में आपको मिल जाता है उप्सें जो कि माइक का यहां पर जैक्पी नहाप लगा सकते है वही हम देखेंगे हम देखते हैं तो यहां पर दो हैंडल हमें मिल जाते हैं काफी बड़ा और एंप्लिफायर काफी खुबसुरत यहां पर आपको हेवी एंप्लिफायर मिल जाता है तो चले फटा फट से बात कर लेते हैं यहां पर तो यहां पर इस एंप्लिफायर में हम चला सकते हैं कितने वाट का टोप और कितने वाट का बेस तो यह पहले में आपको बताने वाला हूँ तो पहले में हम जानते हैं आपर बेस से तो यहाँ पर बेस अगर हम इस एंप्लिफायर में चलाते हैं एक्सपी, सोरी, एक्सपो के 41W के amplifier में, तो यहाँ पर हम बेस चला सकते हैं, अगर आप एक बेस चलाते हैं, तो यहाँ पर एक बेस आप नहीं चला सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर उस्तो amplifier में 8 ohms का option नहीं है, यहाँ पर आपको मिल जाता है, common, two ohms और four ohms का option मिल जाता है तो यहाँ पर आप इसमें दो बेस आप चला सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर 650W के दो बेस आप चला सकते हैं, मतलब कि दो speaker, parallel connection में रहेगा, और 4 ohms में आप इसको run करवा सकते हैं, काफी अच्छा बेस आपको मिल जाएगा, वह हम बात करते हैं, top से तो यहाँ पर top अगर आप heavy से heavy top चलाते हैं, जैसे कि एक top तो यहाँ पर 600 के dual top आप चला सकते हैं, जैसे कि 600 प्लस 600, प्लस 100W या फिर 110W का HF, लगभग यहाँ पर एक top 1300W के करीबन यहाँ पर complete बन जाता है, तो यहाँ पर एक top आप 1300W का, इसमें आप काफी अच्छे से run करवा सकते हैं काफी अच्छा sound आपको मिल जाएगा जो कि common और forums में आपका लगेगा parallel connection में, वहीं बात करते हैं दोस्तों, आपर two arms में, जैसे कि यहाँ पर दो top आजाता है, मतलब एक pair, एक pair अगर हम top चलाते हैं, तो यहाँ पर हमें speakers कितने watt का, रखना पड़ेगा यहाँ पर उस तो speaker आपको रखना पड़ेगा यहाँ पर साड़े 300, प्लस साड़े 300, मतलब की एक top आपका बनेगा, 700W का 700 प्लस 700, मतलब की 400W हो जाएगा, parallel connection में हमारा रहेगा, तो यहाँ पर 2 ohms load हमारा बन जाता है तो यहाँ पर common और 2 ohms में हम यहाँ पर connect करेंगे दोनों top को और काफी अच्छे से यहाँ पर हम चला सकते हैं तो यहाँ पर 700W के 2 top आप चला सकते हैं, ज्यादर ज्यादर उससे ज्यादा आप वहाँ पर wattage मत डालिएगा इस amplifier में अगर अब जाते हैं तो यहाँ पर 800 प्लस 800 तक जा सकते हैं लेकिन उससे heavy तक आप मत जाईएगा बात रहती हैं यहाँ पर expo xp 1000 मतलब कि 1000W के amplifier के बारे में इसका price तो यहाँ पर इसका price लगभग आपको कितना पर जाएगा तो यहाँ पर market की उपर depend करता है सभी market में अलग-अलग price होते हैं, 12000 के उपर नीचे हो सकता है, तो यहाँ पर approach price इसका पर जाता है, लगभग 16000 के आसपास में आपको मिल जाएगा market में, और काफी अच्छे amplifier है, आप इसको purchase कर सकते हैं, 20-10, बेस अगर चलाते हैं, तो 650 वाट के दो बेस चलाएगे, और अगर टॉप चलाते हैं, तो 1300 वाट का एक टॉप चलाएगे, या फिर 700 वाट का दो टॉप आप चला सकते हैं, जैसे कि मैं आपको बताया, तो चलिए आज के वीडियो बस इतना ही था, वीडियो को लाइक करिएगा, सेर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, चला में नहे हैं, तो नीचे जाके सब्सक्राइब कर लिजिए, और बेल ऐकन को आल में सेट कर लिजिएगा, क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोट करूँता, आपके पास नोटिपिकेशन मिल सके, और कमेंट अप करना मत भूलिएगा, वीडियो कैसा लागा, वीडियो किस टोपिक पो